हेलो डियर सब्सक्राइबर्स, मैं हूं आपकी दोस्त और स्वागत है आपका Best Care Of Women's में।
वीडियो में 7 week of Pregnancy की बात करने जा रहे हैं। 7 week of Pregnancy में आपके बेबी का साइज इंचेस में कितना हो जाता है, बॉडी में और कौन-कौन से पार्ट डेवलप हो जाते हैं और आपकी बॉडी में क्या अचानक से चेंजेस आने शुरू हो जाते हैं, वो सारी बातें आज के इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं। तो वीडियो आपके लिए बेहद खास है। अगर आप 7 week of Pregnancy में हैं या फिर एंटर करने वाले हैं तो थोड़ी जानकारी होना आपको बेहद ज़रूरी है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें। 7 week of Pregnancy, एक यूजुअली जो लोग क्वेश्चन पूछते हैं कि, अ, 7 week of Pregnancy का मतलब क्या है, हमारी Pregnancy को कितने महीने हुए हैं क्या। तो अगर आपकी 7 week of Pregnancy है या आप एंटर करने जा रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपकी Pregnancy को 1 महीने प्लस 3 हफ्ते हो चुके हैं। बस एक हफ्ता और आप क्रॉस करेंगे, मतलब कि जब आपका Pregnancy को 8 सप्ताह पूरे होंगे और आप अपनी Pregnancy को 2 महीना पूरा कर लेंगे। तो ये होता है सब 7 हफ्ते की जो Pregnancy होती है, तो उसका मतलब है कि आपकी Pregnancy को 1 महीना और 3 हफ्ता पूरा हो गया है। अब बच्चे में क्या-क्या विकास होता है, कितना development हो जाता है, अब हम इसकी बात करते हैं। तो 7 वीक की जो Pregnancy होती है उसमें जो एम्ब्रियो का साइज होता है आपका, वो आपकी 6 week Pregnancy से जस्ट डबल हो जाता है। मतलब अगर हम इंच में बात करें तो आपके बच्चे का साइज जो है वो 0.51 इंच हो जाता है। एक ब्लूबेरी का जितना साइज होता है उतना साइज आपके बच्चे का होता है 7 हफ्ते की Pregnancy में। इसके अलावा बच्चे में क्या-क्या development और होते हैं, तो बच्चे का जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो डेवलप हो जाता है, बच्चे के किडनी डेवलप होने स्टार्ट हो जाते हैं, बच्चे की जो स्किन कलर है बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंट होती है, अभी वो प्रॉपरली सेट नहीं होती है लेकिन वो धीरे-धीरे सेट होनी शुरू हो जाती है इसी में। और इसके अलावा जो चेंजेस आते हैं वो आपके बच्चे का जो हेड है वो थोड़ा सा बड़ा और दिखना शुरू हो जाता है जब आप यूएसजी कराने जाते हैं। और, अ, बच्चे में daily 100 new brain cells बननी शुरू हो जाती है 7वें हफ्ते की Pregnancy से ही। इसके अलावा बच्चे के आइज़ हैं, ईयर्स हैं, टंग हैं, ये सब जो है वो, अ, ह्यूमन लाइक दिखने लग शुरू हो जाता है। और बच्चे का एम्बिलिकल कॉर्ड बन जाता है जिससे कि, अ, माँ और बच्चे में कनेक्शन होता है। माँ जो भी खाती है पीती है, ऑक्सीजन लेती है, सांस लेती है, तो वो सारी चीज़ें बच्चे तक स्मूथली पहुंचती रहती हैं। ये सारा न्यूट्रिशन जो है मदर से बच्चे तक पास होता रहता है। 7 वीक में, अ, बच्चे का साइज जैसे कि मैंने बता दिया कि एक ब्लूबेरी के साइज जितना बड़ा हो जाता है और बच्चा जो है, अ, आपका जो यूट्रस है उसमें और जगह बच्चे के लिए बननी शुरू हो जाती है। इसीलिए कई बार आपको जब 7-8 वीक की Pregnancy होती है तो उसमें आपको पेट में कभी-कभी बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रैक्शन हो सकता है या हल्का मरोड़ जैसा होता है। तो उसका रीज़न ये है कि, अ, यूट्रस में जो है ना वो एक्सपेंड होता है, फैलाव होना शुरू हो जाता है, ताकि जब बच्चा अपने आप को और उसका जब साइज़ इंक्रीज़ हो तो अच्छे से उसमें प्रॉपर आपके यूट्रस में बच्चे के लिए स्पेस बना रहे। तो यूट्रस एक्सपेंडेशन शुरू हो जाता है 7 week of Pregnancy में।
और इसके अलावा आपकी जो वेट वेस्ट लाइन होती है वो भी थोड़ी सी थिक होनी शुरू हो जाती है सेवन वीक में। इसके अलावा जो और चेंजेस आते हैं कि कुछ वीमेंस को बहुत ज़्यादा ड्राइनेस होने लगती है स्किन में Pregnancy के शुरुआती वीक्स में, तो वहीं कुछ कुछ लोगों को कुछ भी फील नहीं होता है। तो हो सकता है कि आपको स्किन में थोड़ी सी आपके ड्राइनेस आनी शुरू हो जाए, साथ में ब्रेस्ट में भारीपन और बहुत ज़्यादा आपको ब्रेस्ट में स्मूथनेस और भारीपन भी फील होगा, क्योंकि आपके ब्रेस्ट जो हैं वो बच्चे को फीड कराने के लिए प्रिपेयर हो रहे हैं। तो बॉडी में हार्मोन्स रिलीज़ होने लगते हैं, जिसकी वजह से आपको अपने ब्रेस्ट हैवी लगने लगते हैं और उनमें टेंडरनेस आ जाती है और साथ ही अर्ली Pregnancy सिम्टम्स भी आते हैं। इसके अलावा बहुत सारे लोगों को Pregnancy के दौरान वाइट डिस्चार्ज आता है, म्यूकस प्लग उनके सर्विक्स से आना शुरू हो जाता है। ये अच्छी चीज़ है, ये आपके बच्चे को किसी भी तरह के बाहरी इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करने के लिए होती है। तो अगर आपको भी Pregnancy के दौरान म्यूकस प्लग आ रहा है तो इसमें आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ये बच्चे को किसी भी तरह के इन्फेक्शन से बचाता है। तो ये है वो ख़ास बातें जो कि सातवें हफ्ते की Pregnancy में होती हैं। अगर आप भी ये सब नोटिस कर रहे हैं तो आपको भी आ, ये अगर आप सेवन वीक Pregnancy में जाने वाले हैं तो आप भी ये सारी चीज़ें ज़रूर नोटिस करेंगे, और अगर आप ऑलरेडी सेवन वीक Pregnancy में हैं तो आपको ये सब देखने को मिलता होगा। तो वीडियो कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें। मिलेंगे हम नए वीडियो में एट वीक ऑफ Pregnancy के बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए bye bye, see you soon, stay happy and stay healthy.